उदेईमान सूर्य को अर्किदेनी के साथ ही चार दिनों से चला आ रहा लोकास्था का महा पर वचैती छट संपन हो गया देई रात से ही छट घाटों पर टोकरी लेकर व्रतियों के पहुँशने का सिलसला शुरू हो गया था जमशेदपुर के चट घाटों में भी खासी भीड देखी गई राची के नक्षत्र वन तालाब में शुद्धालवों ने उदेईमान सूरी को अर्क दिया और इस दोरान वहाँ पर शुद्धालवों की भीड देखने को मिली यहां का जाइसा लिया सहियों की शानवास ने बड़ी बेसबरी से तीन दिनों तक निर्जला व्रत रखने वाले छट वर्तियों को बेसबरी से भासकर के उदै होने का इंतिजार है आप देख सकते हैं राची के हटनिया तलाब में किस तरह से शर्दालों की भीड उम्री हुई है और लोग आदे घंटे से एक घंटे से भगवान भासकर के उदै होने का इंतिजार कर रहे हैं चारों तरफ जो माहौल है एंबियंस है वह वह भक्ती में है और दूर दरास से जितने रास्ते इस तलाब के ओर या अन तलाबों और जलाशियों के ओर आ रहे हैं वो तमाम पे भक्तों की भीड है और जो कमीटीज हैं उन्होंने साफ सफाई का भी बेहतरीन इंतिजाम किय है और रोशनी का भी अच्छा इंतिजाम है आप देख सकते हैं धीरे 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 सुर्जैदव हो रहा है हाला के दर्शन अभी नहीं हुए है भगवान गुवन भास करके और शर्थालियों में उनके जज़्मों में कोई कम ही नहीं है आप देख सकते हैं अलग अच्छ भी उससे कोई कम माहल नहीं है आज इतनी भीड ऐसा लगता है कि छट का वो जमाना एक बार फिर लोट आया है लेकिन हम आपको यह तस्वीरे दिखा रहे हैं राची के नचत्रवन इस्तित हटनिया तलाब का है जहां पर भक्तों की जो भीड बता रही है देखिए अर्ग उसका सिलसिला शुरू हो गया है और एक परिवार है जो अर्ग देने में महीला का हेल्प कर रहा है साहिता कर रहा है उसका कुछ लोगों से बातचीत भी करते चलें आप बताईए आप कहां से आई हैं क्या-क्या आप लोग कर रही हैं अभी अभी चट ने करते हूं यह वाला चट भी किया है दो तीन बार मेरी मदर इनलों है उनके साथ किया था मैंने आप कुछ गा रहे थी चट माता का गीत का है आँटी चट का गीत का है आँटी चट का गीत का है आपने तो जाए बसुरोज सोबीता के पास ला हमारो के दे ले जाई हा दे ले जाया सी सिला ले के बालक वाबीनू बहुत धन्यवाद बहुत धन्यवाद चैती चट में भी चट करने वालों कोई कमी नहीं है और उत्साम में कोई कमी नहीं है